Hello everyone, Haryana police के एग्ज़ाम को देखते हुए भाई आप सभी लोगों के लिए आज की एक महत्वपूर्ण क्लास लेके आए हैं कंप्यूटर की, जिसके अंदर आप लोगों के यहाँ से एक ऐसा टॉपिक करवाएंगे तो हर जो हर एग्ज़ाम्स के अंदर आप लोगों के क्वेश्चन को यहाँ से एक या दो नंबर ज़रूर देके जाएगा। तो उड़ान कैंपस के इस प्लेटफॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचाए, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास पहुँचाए और शेयर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्लास की पहले ही क्वेश्चन के साथ। तो देखो भाई, यहाँ पे स्टार्ट सबसे पहले देखते हैं आज की जो हमारी क्लास है कंप्यूटर से रिलेटेड है। तो कंप्यूटर के अंदर एक महत्वपूर्ण टॉपिक है classification of computer. Classification of computer का मतलब यहाँ पे क्या बनता है कि हमारा जो कंप्यूटर है उसको हम कितनी कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं, कितनी तरह का कंप्यूटर होता है, मेनली हम कौन कौन से कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कंप्यूटर की क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, कंप्यूटर जो है हमारा तीन तरह का होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे according to size. According to size भी कह सकते हैं, अकॉर्डिंग टू स्पीड भी कह सकते हैं, अकॉर्डिंग टू कॉस्ट भी कह सकते हैं। कहने का अभिप्राय अगर आप हिंदी में हैं तो आप हिंदी के अकॉर्डिंग कह सकते हैं, आकार के अनुसार, गति के अनुसार एवं कॉस्ट का मतलब आप कह सकते हो कीमत के अनुसार। यानी कि हमारी जो पहली टाइप है classification of computer की वो है according to size, speed and cost. तो इसके अकॉर्डिंग हमारे जो कंप्यूटर के टाइप है वो कौन-कौन से आते हैं। तो सबसे इन इसके अंदर मुख्य रूप से हमारा जो कंप्यूटर आता है वो आएगा सुपर कंप्यूटर। सबसे पहले हम बात करेंगे सुपर कंप्यूटर की, उसके बाद सेकंड हम बात करेंगे मेन फ्रेम कंप्यूटर की, थर्ड हम बात करेंगे मिनी कंप्यूटर की और नंबर फोर हम बात करेंगे माइक्रो कंप्यूटर की। अगर हम इन चार में से भी देखा जाए सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो हमारे बनते हैं नंबर वन सुपर कंप्यूटर से। तो सुपर कंप्यूटर के बारे में बहुत से क्वेश्चन बनेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को छोटी-छोटी बातें बता देता हूं कंप्यूटर के बारे में, क्योंकि उड़ान कैंपस के प्लेटफॉर्म के ऊपर आपकी ये कंप्यूटर की पहली क्लास रहेगी और इसके अंदर आपको कंप्यूटर के बारे में अगर आपको बिल्कुल नहीं पता है कि कंप्यूटर क्या है, इसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स चाहिए, तो उसके ऊपर थोड़ा सा स्टडी करते हैं और फिर आते हैं सुपर कंप्यूटर के ऊपर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कंप्यूटर के बारे में कि जो हमारा कंप्यूटर है वो किस तरह का डिवाइस है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कंप्यूटर आपका एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है। सेकंड आपको क्या पता होना चाहिए, कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ साथ कंप्यूटर जो है इसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, कंप्यूटर को हम हिंदी में बोलते हैं संगणक, गणक, अभिकलक यंत्र, अभिकलक यंत्र, परिकलक यंत्र, ये जितने भी मैंने आपको नाम लिखवाए हैं ये आपको किसी एक बुक में नहीं मिलेंगे और ना ही कहीं आपको एक जगह इतना डेटा इकट्ठा मिलेगा। तो आप ये सारे के सारा जो भी डेटा लिखवाया जा रहा है इनको आप नोट्स प्रिपेयर कर लें ताकि आपको हर एग्जाम्स के अंदर यहाँ से बेनिफिट हो सके। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन आपको बताएंगे कंप्यूटर से रिलेटेड। कंप्यूटर जो शब्द है, इस शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा के शब्द से हुई है या किस शब्द से हुई है? तो कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति हुई है दो शब्दों से। कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि इस शब्द की उत्पत्ति हुई है कंप्यूट से और कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि इस शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो हुई है कंप्यूटेयर से। बहुत सारी बुकों में आपको सिर्फ कंप्यूटर लिखा दिखाई देगा, लेकिन कंप्यूटेयर भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। ये दोनों ऐसे वर्ड हैं जिनसे हम मानते हैं कि कंप्यूटर जो शब्द है इसकी उत्पत्ति हुई है, जबकि इन दोनों शब्दों का अर्थ देखा जाए या आप मीन्स कह सकते हैं, मीनिंग देखा जाए तो दोनों का एक ही मीनिंग बनता है, टू कैलकुलेट यानी कि गणना करना। आप ये कह सकते हो टू कैलकुलेट या गणना करना। अब हम बात करें कंप्यूटर जो है हमारा किस भाषा का शब्द है, तो कंप्यूटर हमारा एक ब्रिटिश भाषा का शब्द है और कंप्यूट या कंप्यूटेयर से पूछा जाए तो हमारा किस भाषा का शब्द है। वैसे तो इस क्वेश्चन के ऊपर बहुत सारी कंट्रोवर्सी होती है, लेकिन according to NCERT latest update के अकॉर्डिंग अगर मैं बताऊं तो आपको एनसीईआरटी देखना नाइन्थ क्लास की आप सीबीएसई बोर्ड की, तो उसके अंदर अभी ये जो है इंग्लिश भाषा का शब्द है, ठीक है। अभी जो है हमारा कंप्यूटर शब्द वो इंग्लिश भाषा का शब्द है। अगर इससे थोड़े दिन पहले की बात करें, जो एनसीईआरटी अपडेट हुई है दो साल पहले, उससे पहले जो अगर हम बात करें तो ये कौन सी भाषा का शब्द था, तो ये हमारा लेटिन भाषा का शब्द था। कौन सी भाषा का शब्द माना गया है एनसीईआरटी ने? लेटिन भाषा का, और इससे पहले इसको माना गया था ग्रीक भाषा का शब्द। तो इस क्वेश्चन की वैसे बहुत ही कम चांस है, लेकिन आपका क्वेश्चन बनेगा कैसे, आपको ये तीन ऑप्शन में दिए जा सकते हैं और चौथा ऑप्शन हो सकता है ऑल ऑफ the above, और पूछा जा सकता है कि कंप्यूटर जो है कौन सी भाषा का शब्द है, तो फिर आपको चारों ठीक करने हैं। अदरवाइज आपको तीन ऑप्शन में है तो आप सबसे पहले प्रीफरेंस इंग्लिश को दे, देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारे कंप्यूटर के दो चार बेसिक क्वेश्चन करवाए हैं मैंने आप लोगों को, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम देखते हैं भाई जो हमारा सुपर कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर से पहले हम बात करें तो जो सबसे छोटा जो कंप्यूटर होता है हम घरों में यूज़ करते हैं वो यहाँ पे रहेगा माइक्रो कंप्यूटर। उसके, उससे जो बड़ा कंप्यूटर रहेगा उससे ज़्यादा साइज, ज़्यादा स्पीड और ज़्यादा कॉस्ट मिनी कंप्यूटर की रहेगी। इससे ज़्यादा साइज, इससे ज़्यादा स्पीड और कॉस्ट, यानी कि ऐसे आपका ये बढ़ता क्रम है। जो सबसे नीचे होगा उसका साइज सबसे कम होगा, स्पीड सबसे कम होगी और कॉस्ट भी कम होगी। जो सबसे ऊपर होगा उसके साइज भी बड़ा होगा, स्पीड भी ज़्यादा होगी और कॉस्ट भी ज़्यादा होगी। तो इस तरीके से मैंने अरेंज किया है आप लोगों के लिए। सबसे पहले अब हम देखेंगे कि हमारा जो सुपर कंप्यूटर है इससे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन क्या बनता है। पहला क्वेश्चन बनता है विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा था, ठीक है। तो विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर की अगर हम बात करें, विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर, तो विश्व का प्रथम जो सुपर कंप्यूटर था वो कौन सा था? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, और बहुत सारी बुकों में आपने देखा होगा सी डी सी छियासठ सौ। इसके अलावा कुछ बच्चों ने पढ़ा होगा क्रे वन, क्रे वन। ये दो नाम आपको मैंने आपके सामने लिखे हैं, ये दोनों के दोनों प्रथम सुपर कंप्यूटर के अंदर काउंट होते हैं। बहुत ही कम चांस है दोनों के दोनों एक साथ पेपर में आए। अगर आ भी जाएं तो आप प्रीफरेंस दोगे सी डी सी छियासठ को। क्यों दोगे? क्योंकि ये आया था उन्नीस सौ चौंसठ में और जो क्रे वन था ये सुपर कंप्यूटर जो आया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। इन दोनों को बनाने वाले जो व्यक्ति थे, जो इन दोनों को बनाना बनाया था जिन्होंने, तो उनका नाम था सीमूर करे। क्या नाम था इसका? सीमूर करे। तो सीमूर करे ने इनको बनाया था दोनों के दोनों कंप्यूटर को, जो हमारे सुपर कंप्यूटर का दर्जा जिनको हम देते हैं भाई सी डी सी छियासठ सौ और क्रे वन। ये जो सी डी सी छियासठ सौ था इसकी स्पीड लगभग तीन फ्लोप्स के अंदर थी, तीन मेगा फ्लोप्स के अंदर, और इसकी जो स्पीड थी वो एक सौ साठ मेगा फ्लोप्स के अंदर थी। इसी वजह से ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया और बहुत सारी बुकों में आपने देखा होगा क्रे वन, तो क्रे वन को इसी वजह से माना जाता है सबसे सफल या सफल आपका सब सफलतापूर्वक सुपर कंप्यूटर। तो सबसे ज़्यादा आपको बुकों में क्रे वन ही दिखाई देगा। इसके पीछे रीजन यही है क्योंकि इसकी जो स्पीड थी वो एक सौ साठ फ्लोप्स के अंदर थी। अब देखो मैंने फ्लोप्स एक वर्ड लिखा यहाँ पे, flops, F L O P S. Paper में बहुत बार क्वेश्चन बनता है सुपर कंप्यूटर की स्पीड की गणना किसमें की जाती है। तो जो सुपर कंप्यूटर होते हैं उसकी स्पीड किसमें मापते हैं? फ्लोप्स में मापते हैं। ठीक है भाई, किसमें मापते हैं? फ्लोप्स में। इसकी फुल फॉर्म भी होती है, चलो मैं फुल फॉर्म आपको लिख देता हूं यहाँ पे। इसकी फुल फॉर्म होती है floating point, floating point operation per second, floating point operation per second. तो ये फुल फॉर्म होती है आपकी फ्लोप्स की। और क्वेश्चन क्या बनेगा? क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनेगा आपका, सुपर कंप्यूटर की स्पीड की गणना किसमें की जाती है? तो सुपर कंप्यूटर की स्पीड की गणना किसमें की जाती है? फ्लोप्स में की जाती है। क्लियर है यहां तक? स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए आगे देखते हैं सुपर कंप्यूटर के बारे में और क्या क्वेश्चन बनते हैं। अभी सिर्फ हमने एक क्वेश्चन किया है सुपर कंप्यूटर का, उसके बाद आगे देखते हैं सुपर कंप्यूटर के। अब देखो भाई, हम रिवीजन के लिए थोड़ा सा रख लेते हैं इस पोर्शन को ताकि आप लोगों को इजी हो जाए। अब देखो हम देखते हैं कि हमारा पहला कंप्यूटर है विश्व का सी डी सी छियासठ सौ या क्रे वन। अब आगे देखते हैं ये विश्व का पहला था तो भारत का पहला कौन सा है? हम बात करेंगे भारत की। भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर, तो भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर की अगर हम बात करें ये कौन सा था? तो ये था भाई परम आठ हजार, परम आठ हजार, इसका पूरा नाम था परम आठ हजार। कई बार आपने अकेला परम लिखा हुआ दिखाई दिया होगा, तो अकेला परम नहीं है, अकेला परम ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि परम जो है, परम सीरीज के बहुत सारे सुपर कंप्यूटर जो है डिजाइन किए गए हैं सी डैक के द्वारा। जैसे परम आठ हज़ार है, परम दस हज़ार है, परम आपका श्री है, परम शिवाय है, ठीक है, परम भरमा है। तो परम सीरीज के बहुत सारे ऐसे सुपर कंप्यूटर जो हैं डिजाइन किए गए हैं सी डैक कंपनी के द्वारा। तो ध्यान रखिएगा इसका पूरा नाम क्या था, परम आठ हज़ार, ठीक है। इसके अलावा परम सिद्धि भी आया है, परम ए आई भी आया है, ठीक है, बहुत सारे कंप्यूटर आए हैं परम सीरीज के, लेकिन इसका नाम क्या था, परम आठ हज़ार। इसके अलावा देखो अगला क्वेश्चन बनता है कि ये परम आठ हज़ार है, ये कब आया? तो एक जुलाई की बात है उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, एक जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को आया था ये, ठीक है भाई। एक जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को परम आठ हज़ार बनाया था। अब ये बनाया किसने, ये तो हो गया कब बनाया। अगर आपसे पूछ लिया जाए किसने बनाया इसको, तो इसको किसने बनाया था, इसको बनाया था सी डैक कंपनी ने। सी डैक कंपनी का कई बार आपसे पूछा गया है हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है भाई, पुणे के अंदर, और पुणे कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। तो इसको किसने बनाया, सी डैक कंपनी ने बनाया, हेडक्वार्टर जिसका है पुणे महाराष्ट्र के अंदर। अब सी डैक की फुल फॉर्म पूछी जाती है, जो ये सी डैक कंपनी है इस कंपनी की फुल फॉर्म क्या है, तो सी डैक कंपनी की फुल फॉर्म है भाई centre for development advance computing, centre for development advance computing, ठीक है। तो ये सी डैक कंपनी की फुल फॉर्म रहेगी अपनी, इसने इसको बनाया था। अगर आपसे पूछा जाए भाई सी डैक कंपनी के अंदर इसके जो सीईओ थे या निदेशक थे वो कौन थे, या फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक किसे कहा जाता है, या सी डैक के निदेशक कौन थे, जो सी डैक के निदेशक थे इसी को कहा जाता है भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये कौन थे, विजय पांडुरंग भाटकर। तो विजय भाटकर नाम भी अकेला दिखाई दे सकता है आपको, और आपको विजय पांडुरंग भाटकर भी अकेला दिखाई दे सकता है, ठीक है ना। तो विजय भाटकर या विजय पांडुरंग भी आपको दिखाई दे सकता है। इसी को कहा जाता है भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक। एक क्वेश्चन और अगर आपसे पूछा जाए भारत में सुपर कंप्यूटर के जनक, सुपर कंप्यूटर के जनक कौन थे? तो इस तरह से अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इस क्वेश्चन को इजीली कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने दो बातें की हैं, विश्व का प्रथम और भारत का प्रथम, ठीक है। तो अभी सिर्फ दो क्वेश्चन करवाए मैंने आपको, और इन दो क्वेश्चन के अंदर से आपका जो जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कंपनी की नाम पूछ सकते हैं, कंपनी का हेडक्वार्टर पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अभी इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है कि परम 8000 का नवीनतम रूप क्या है, ठीक है। परम 8000 का नवीनतम रूप या विकसित रूप क्या है, ठीक है भाई। तो परम 8000 का नवीनतम या विकसित रूप जो था वो था परम 10000। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम के अंदर बना है, और ये कब बना था? 1998 में, ठीक है। और इसको बनाया किसने था? परम सीरीज के जितने भी हमारे कंप्यूटर हैं वो किसने बनाए हैं? सी डैक कंपनी ने, ठीक है। तो एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे देख लेते हैं। अब हम बात करते हैं भारत के प्रथम, भारत का प्रथम हो गया। अब सबसे तेज कंप्यूटर की बात करते हैं जो सुपर कंप्यूटर के अंदर आता है। तो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन से देश का है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो सुपर कंप्यूटर की अगर हम बात करें विश्व के अंदर सबसे फास्टेस्ट, फास्ट, ठीक है, तो सबसे fastest super computer in the world कौन सा है, या फिर आप ये कह सकते हो विश्व में सबसे शक्तिशाली या सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, तो ये कौन से देश का है और कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो विश्व में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर की बातें करेंगे भाई। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो आज के दिन है उसका नाम है फुगाकू। क्या नाम है? फुगाकू। और इसको कहाँ रखा गया है? इसको रखा गया है फिजित्सु में। फिजित्सु कहाँ पे है? फिजित्सु कहाँ पे है? टोक्यो, जापान में, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट दो बातों को याद रखोगे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। क्या विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? फुगाकू। लेकिन कई बार आपने देखा होगा फुगाकू की बजाय आपने फिजित्सु नाम सुना होगा कहीं पे, तो फिजित्सु उस जगह का नाम है। तो फुगाकू या फिजित्सु कुछ भी आपको दिखाई दे जाए तो आपको ठीक कर देना है, क्लियर है। तो ये कौन से देश का है? जापान का है, क्लियर है। सेकंड अगर हम बात करें, ये 2020 के आंकड़े हैं भाई, दो बाईस जून 2020 को ये अपडेट हुआ था। उसके बाद इन इनको अपडेट नवंबर 2020 में और मार्च 2021 में अपडेट किए गए हैं थोड़े बहुत इनके अंदर, ठीक है। लेकिन नाम वही है, वो थोड़ा बहुत अपडेट आ जाता है, जो थोड़ा बहुत एरर रह जाता है उसकी वजह से इनके अंदर थोड़ा सा अपडेट कर दिया जाता है। अब देखो फुगाकू के से पहले यानी कि 2019 की बातें करें तो उस दौरान सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा था, ठीक है। या फिर हम बात करें यूएसए की, अमेरिका की, अमेरिका का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो अमेरिका का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर जो था वो था समिट। क्या था? समिट। और 2019 के अंदर यही सबसे तेज सुपर कंप्यूटर था। आज के दिन सबसे तेज सुपर कंप्यूटर अमेरिका, अमेरिका की अगर बात करें तो समिट है, पूरे विश्व का फुगाकू है। लेकिन 2019 में यही समिट जो था, 2019 की बातें करें तो सबसे तेज था, ठीक है। तो इससे पहले की अगर हम बात करें 2019 की, तो 2019 में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था? समिट, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें 2019 से पहले चाइना के अंदर, ठीक है, सनवे, सनवे ताइहुलाइट, सनवे ताइहुलाइट जो था ये 2018 के अंदर था। तो 2018 की अगर हम बात करें तो चीन का था सबसे तेज सुपर कंप्यूटर। 2019 की बात करें अमेरिका का, और 2020 की और 21 की बातें करें तो किसका है? फुगाकू जापान का, ठीक है। तो ये विश्व में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। इसी क्रम के अंदर अगर हम भारत की बात करें, ठीक है, भारत की, तो 2018 की बातें करते हैं भारत की भी। भारत का 2018 के अंदर जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर था वो था प्रत्यूष। इसको डॉक्टर हर्षवर्धन, उस दौरान ये कैबिनेट मिनिस्टर हुआ करते हैं। तो प्रत्यूष जो था, प्रत्यूष को उन्होंने लॉन्च किया था। तो प्रत्यूष जो था 2018 के अंदर सबसे तेज सुपर कंप्यूटर था भारत का। 2019 की अगर हम बात करें, 2019 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया था परम शिवाय, ठीक है। 2019 के अंदर जो था परम शिवाय, इसको लॉन्च करने वाले हमारे देश के present PM, prime minister of India जो है हमारे प्रेजेंट के अंदर, तो उन्होंने इनको लॉन्च किया था। और कहाँ लॉन्च किया था? आईआईटी बीएचयू के अंदर। ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पीएम नरेंद्र मोदी, तो इन्होंने इसको क्या किया था? लॉन्च किया था भाई। याद रखिएगा 2019 के अंदर सबसे तेज, सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर भारत की अगर हम बात करें तो परम शिवाय। अगर हम बात करें 2020 की, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाए, आईआईटी की फुल फॉर्म होती है Indian Institute of Technology. BHU का मतलब क्या है? बीएचयू का मतलब होता है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है परम शिवाय। 2020 की बात करें तो 2020 के अंदर सबसे लेटेस्ट, सबसे तेज जो सुपर कंप्यूटर है वो भारत का कौन सा है? परम सिद्धि एआई।
परम सिद्धि एआई, ठीक है, परम सिद्धि एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो ये कौन सा है? भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भारत के तेज, विश्व के तेज, भारत का पहला, विश्व का पहला, हमने ये सारे क्वेश्चन कर लिए हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद हम आगे देखते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो एक बार। उसके बाद देखो, अब हम देखते हैं जो हमारे मेन फ्रेम कंप्यूटर है, या फिर इसका यूज पूछ लिया जा, पूछ लिया जा सकता है भाई जो हमारा सुपर कंप्यूटर है इसका यूज कहाँ किया जाता है। तो यूज और बता देता हूँ मैं आप लोगों को थोड़ा सा। सुपर कंप्यूटर जो है इसका यूज कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो इसका जो यूज किया जाता है वो कहाँ किया जाता है? मौसम की भविष्यवाणी, वेदर फोरकास्टिंग। वेदर फोरकास्टिंग में यानी कि मौसम भविष्यवाणी, मौसम की भविष्यवाणी कैसे भाई, कहाँ पे तूफान आएगा, ठीक है, कहाँ बारिश होगी, वैसे तो छोटे कंप्यूटर से ही पता चल जाता है। इसके अलावा साइक्लोन कब आएगा, कौन सा उल्का पिंड गिरने वाला है, कौन सा ग्रह, मतलब हर चीज़ की जानकारी जो मौसम से रिलेटेड है वो यहाँ पे मिलती है। इसके अलावा मौसम की भविष्यवाणी के अलावा अंतरिक्ष अनुसंधान में, अंतरिक्ष अनुसंधान, अंतरिक्ष अनुसंधान के अंदर भी कोई भी सैटेलाइट वगैरह उपग्रह वगैरह जो भी है लॉन्च करना है, ठीक है, मिसाइल वगैरह छोड़नी है, तो ये सारा का सारा अंतरिक्ष से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो भी किससे होते हैं? सुपर कंप्यूटर्स की वजह से होते हैं। इसके अलावा आपका और कहाँ यूज किया जाता है? एरो एयरप्लेन है, ठीक है, एरोप्लेन है, उनकी लैंडिंग में, उनको कंट्रोल करने में, ठीक है, तो इसके लिए भी किसका प्रयोग किया जाता है? इसका किया जाता है। रक्षा विभाग जो भी हमारा डिफेंस है, ठीक है, रक्षा विभाग है, रक्षा विभाग हमारा जो कंप्यूटर यूज करता है डिफेंस के लिए, तो वो भी कौन सा है? सुपर कंप्यूटर है। तो सुपर कंप्यूटर के बारे में मैंने आप लोगों को ये तीन चार टाइप लिखवा दिए हैं जो इंपॉर्टेंट है आपके, भाई इसका यूज कहाँ होता है, क्लियर है। तो अब इसके अंदर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। उसके बाद आगे देख लेते हैं, उसके बाद है आगे थोड़ा थोड़ा और देख लेते हैं। हम बात करते हैं सेकंड जो टाइप है मेन फ्रेम कंप्यूटर की। अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा स्पीड कौन से कंप्यूटर की है, तो सबसे ज़्यादा स्पीड जो होती है वो सुपर कंप्यूटर की होती है। और सबसे ज़्यादा स्टोरेज पूछ ली जाए तो सबसे ज़्यादा स्टोरेज होती है मेन फ्रेम कंप्यूटर की। तो एक बात ये याद रखना, मेन फ्रेम जो कंप्यूटर है इसकी स्टोरेज सबसे ज़्यादा होती है और सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी होती है? सुपर कंप्यूटर की होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इसको स्टोरेज के पर्पज से ज़्यादा यूज करते हैं। तो मेन फ्रेम कंप्यूटर है, इसका यूज कहाँ करते हैं? मेन फ्रेम कंप्यूटर का जो मेन फ्रेम कंप्यूटर है इसका यूज कहाँ करते हैं? देखो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका जो भी बैंकिंग है, बैंकिंग सर्विसेज के अंदर, तो बैंकिंग सिस्टम के अंदर जो भी आपकी बैंकिंग की प्रणाली है, आपको कहाँ से कौन से बैंक से पैसे निकलवाने हैं, कौन से बैंक में अकाउंट है, कौन से बैंक से निकाल रहे हो, कौन सी ब्रांच में आपका अकाउंट है, तो आप ये सारी चीज़ों को जो मैनेज करता है, इसका डेटा जो भी मैनेज करता है वो कौन करता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर करता है। ठीक है, तो बैंकिंग सिस्टम के अंदर कौन से कंप्यूटर का यूज़ किया जाता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर का। तो ये कौन से कंप्यूटर होते हैं, ये सर्वर, सर्वर के लिए इन कंप्यूटर का यूज़ करते हैं भाई, सर्वर पर्पज़ के लिए। ठीक है, सर्वर क्या होता है, अगर आपको सर्वर नहीं पता तो सर्वर आपका वो मास्टर कंप्यूटर होता है जिसके साथ बहुत सारे कंप्यूटर जुड़े रहते हैं नेटवर्क की सहायता से। ठीक है, तो वो सर्वर कंप्यूटर होता है। बैंकिंग सिस्टम के अंदर यूज करते हैं इसका। इसके अलावा जो आपकी एरोप्लेन है, हवाई जहाज है, एरोप्लेन है, इनकी टिकट जो होती है, इसकी टिकट की रिजर्वेशन के अंदर, ठीक है, या फिर रेलवे रिजर्वेशन के अंदर भी आप बोल सकते हो, रेलवे की जो रिजर्वेशन होती है, ठीक है, रेलवे रिजर्वेशन या जो टिकट वगैरह आपने देखा होगा, टिकट का जो भी डेटा होता है, ऑल इंडिया आपको कहीं भी जाना है, कितने दिन पहले जाना है, वो सारा का सारा डेटा जो भी होता है वो सर्वर पे होता है। वो कौन से सर्वर पे होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर के सर्वर पे होता है। क्लियर है। इसके अलावा जो शेयर मार्केट है, शेयर मार्केट के लिए भी कौन से कंप्यूटर का यूज करते हैं, शेयर मार्केट के लिए भी मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज करते हैं। तो मोटा मोटी आपको समझ में आ गया होगा कि मेन फ्रेम कंप्यूटर है, इसका यूज कहाँ किया जाता है, स्टोरेज पर्पज के लिए यूज किया जाता है सबसे ज़्यादा इसका। और इसके एक दो एग्जाम्पल वैसे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक दो लिख भी लो। इसका जो एक दो एग्जाम्पल है वो है आईबीएम का है। आईबीएम का मतलब होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ठीक है, आईबीएम आपका तिरतालीस इक्यासी, H C L three nine, ठीक है, एक हिताची का है, बाकी ये वाला एक याद रख लेना, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। आईबीएम का फुल फॉर्म क्या है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ठीक है, तो ये आपका क्या है, मेन फ्रेम कंप्यूटर है। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो जल्दी से। उसके बाद देखो आगे माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर से दो क्वेश्चन बनेंगे आपके जो इंपॉर्टेंट है। माइक्रो कंप्यूटर सिर्फ दो क्वेश्चन बनने हैं आपके माइक्रो कंप्यूटर से जो इंपॉर्टेंट है। ये भी सर्वर पर्पज के लिए यूज करते हैं, इनका भी, इन कंप्यूटर का भी यूज किस लिए किया जाता है, सर्वर पर्पज के लिए। लेकिन इनकी जो स्टोरेज होती है, ठीक है, इनकी जो क्या होती है, स्टोरेज होती है, इनकी स्टोरेज क्या होती है, कम होती है, इनकी कम डेटा स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, जैसे हमारे मेन फ्रेम कंप्यूटर है उसके ऊपर एक समय में हजारों लाखों व्यक्ति जुड़े रहते हैं, तो इसके ऊपर क्या होते हैं, सैकड़ों व्यक्ति जुड़े रहते हैं, सौ दो सौ व्यक्ति एक टाइम में जुड़ सकते हैं माइक्रो मिनी कंप्यूटर के ऊपर। ठीक है, मिनी कंप्यूटर।
तो मिनी कंप्यूटर की अगर हम बात करें, मिनी कंप्यूटर का यूज सर्वर पर्पज के लिए किया जाता है और स्टोरेज इनकी कम होती है। उसके बाद एक अच्छा क्वेश्चन बनता है यहाँ से मिनी कंप्यूटर से। मिनी कंप्यूटर का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा था? ठीक है, तो पहला मिनी जो कंप्यूटर था वो कौन सा था, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर बना है। तो उसका नाम था पी डी पी एट। ठीक है, पी डी पी एट इसका नाम था। और इसको कब बनाया गया था? उन्नीस सौ पैंसठ में बनाया गया था। एक आध बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि इसको किसने बनाया, तो इसको बनाया डी ई सी कंपनी ने। इसकी फुल फॉर्म पूछी जाए तो इसकी फुल फॉर्म होती है डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन। तो डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन डीईसी ने उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर सबसे पहला मिनी कंप्यूटर बनाया। एक इसी से रिलेटेड अच्छा क्वेश्चन और बनता है। क्वेश्चन क्या बनता है? क्वेश्चन बनता है कौन सी चिप का प्रयोग करने से mini computer mini super computer बन जाता है। यानी कि अभी तो ये क्या है, मिनी कंप्यूटर है, और मिनी कंप्यूटर को मिनी सुपर कंप्यूटर बनाना है। क्या बनाना है मिनी कंप्यूटर को? मिनी कंप्यूटर को मिनी सुपर कंप्यूटर बनाना है। ठीक है, तो कौन सी चिप का प्रयोग करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। तो भाई ऐसी कौन सी चिप है जिसका प्रयोग करने से मिनी कंप्यूटर को मिनी सुपर कंप्यूटर बनाया जा सकता है? और ऑप्शन आपको बड़े अच्छे देते हैं। ऑप्शन क्या देते हैं? अस्सी एक सौ छियासी, अस्सी दो सौ छियासी, अस्सी तीन सौ छियासी और अस्सी चार सौ छियासी। ऐसे ऑप्शन आपको दे दिए जाते हैं जिसकी वजह से आप सबसे ज़्यादा पजल हो जाते हो। ठीक है, तो ये देखो कौन से नंबर का है, ये तीसरे नंबर का है। सबसे पहले हमने कौन सा पढ़ा? सबसे पहले हमने सुपर कंप्यूटर पढ़ा, फिर मेन फ्रेम पढ़ा, और उसके बाद कौन सा पढ़ रहे हैं? मेन मिनी कंप्यूटर, यानी कि तीसरे नंबर का है। तो यहाँ पे ऑप्शन तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा? पहले 100, फिर 200 और फिर 300। देखो ये 300 वाला है ना, यही वो चिप है। तो कौन सी चिप है? अस्सी तीन सौ छियासी। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो क्योंकि तीसरे नंबर का है और तीन नंबर पे ही आती है अपनी तीन सौ छियासी। ठीक है, तो इस चिप का प्रयोग करने से मिनी कंप्यूटर को मिनी सुपर कंप्यूटर बनाया जा सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दो आपके मिनी कंप्यूटर से जो बनते हैं। लास्ट रहता है आपका माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर वो कंप्यूटर होता है दोस्तों जिसको हम घरों में यूज करते हैं, स्कूल में यूज कर सकते हैं, हॉस्पिटल के अंदर, पोस्ट ऑफिस के अंदर, कॉलेज के अंदर, campus के अंदर। यानी कि जो हमारा छोटा कंप्यूटर होता है वो हमारा क्या होता है, आपका माइक्रो कंप्यूटर होता है। ये माइक्रो कंप्यूटर वो सारे कंप्यूटर जैसे आपका मोबाइल है जिसको आप हथेली पे रख के चला सकते हो, वो सारे के सारे क्या है, माइक्रो कंप्यूटर हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, थोड़ा सा माइक्रो कंप्यूटर देख लेते हैं दो मिनट।
लास्ट है आपका माइक्रो कंप्यूटर। तो इसके अंदर हमारी जो classification of computer है एक टाइप हो जाएगी भाई कंप्लीट, ठीक है। तो लास्ट है हमारा माइक्रो कंप्यूटर। तो माइक्रो कंप्यूटर जो होते हैं इसके बारे में छोटी छोटी बातें यूज़ का होता है वो आपको बता ही दिया मैंने, स्कूल में, कॉलेज में, ऑफिस में, campus में, ठीक है, पोस्ट ऑफिस में, घरों में। तो इस तरह से हम इसको क्या यूज़ कर सकते हैं भाई। इसका यूज़ आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको पता है भाई नॉर्मली यूज़ करते हैं, इसका छोटे लेवल पे यूज़ करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इसके ऊपर जो एक व्यक्ति है, एक यूज़र एक टाइम में काम कर सकता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यानी कि one user can work at one time, ठीक है। तो एक समय में एक व्यक्ति यूज़ कर सकता है इसके ऊपर काम। तो एक यूज़र, यूज़र कौन होता है, यूज़ करने वाला, ठीक है। और यूज करने वाला जो होता है वो क्या होगा, यूज़र कहलाता है, ठीक है। जो भी कंप्यूटर को यूज कर रहा है तो वो क्या होगा, एक यूजर इसके ऊपर काम कर सकता है। पहली बात तो ये याद रखनी है। दूसरी बात, माइक्रो कंप्यूटर कौन से होते हैं जो हम कहाँ यूज करते हैं, घरों में और स्कूलों में, या फिर आप ऑफिस कह सकते हो, ठीक है। तो ये दो बातें ये याद रख रखनी है। तीसरी जो इम्पोर्टेंट है वो हमारे टाइप से बन जाते हैं कि माइक्रो कंप्यूटर है वो कौन कौन से टाइप होते हैं माइक्रो कंप्यूटर के। तो सबसे पहले टाइप की बात करें तो इसके अंदर जो आता है पाम टॉप कंप्यूटर जितने भी होते हैं ना, वो सारे के सारे क्या होते हैं आपके माइक्रो कंप्यूटर होते हैं। इसके अलावा पाम टॉप के अलावा जो भी आपके नोटबुक कंप्यूटर हैं, नोटबुक कंप्यूटर वो भी सारे के सारे क्या होते हैं आपके माइक्रो कंप्यूटर होते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें लैपटॉप की, अगर हम बात करें डेस्कटॉप की, अगर हम बात करें वर्क स्टेशन की, अगर हम बात करें पीडीए की, अगर हम बात करें एम्बेडेड कंप्यूटर की, तो ये सारे के सारे हमारे किस में आ जाते हैं, माइक्रो कंप्यूटर की कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। तो माइक्रो कंप्यूटर के अंदर पाम टॉप का मतलब क्या होता है भाई, ऐसे कंप्यूटर जिनको हम हथेली के ऊपर रख के चलाते हैं। पाम का मतलब क्या होता है, हथेली होती है। तो ऐसे कंप्यूटर जिसको हम हथेली के ऊपर रख के चलाएं वो पाम टॉप कंप्यूटर होते हैं, जैसे आपका मोबाइल फोन है, ठीक है। नोटबुक कंप्यूटर, जिस नोटबुक के अंदर आप अभी नोट कर रहे हो, कोई भी नोट्स तैयार कर रहे हो आप, जिस नोटबुक के अंदर आप कंप्यूटर का या फिर किसी और सब्जेक्ट का डेटा नोट्स तैयार कर रहे हो, तो वो नोटबुक कंप्यूटर है। यानी कि इनका आकार कैसा होता है, एक नोटबुक के आकार का होता है। तो इसका एग्जाम्पल क्या होता है, जैसे टैब है या टैबलेट जिसको आप बोल देते हो, ठीक है भाई। लैपटॉप, लैप का मतलब क्या होता है, गोद, ठीक है। ऐसे कंप्यूटर जिसको हम गोद में रख के चलाते हैं वो लैपटॉप होते हैं। लैपटॉप को हम पोर्टेबल कंप्यूटर भी बोल देते हैं। पोर्टेबल का मतलब पता है भाई क्या होता है, पोर्टेबल का मतलब होता है ऐसे कंप्यूटर जिसको हम एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से लेके जा सकते हैं, तो वो क्या होते हैं आपके पोर्टेबल होते हैं। तो नोटबुक भी पोर्टेबल है, इसको भी हम ले जा सकते हैं।
पाम टॉप कंप्यूटर है, ये भी पोर्टेबल है, ठीक है। डेस्कटॉप ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो डेस्कटॉप के ऊपर यानी कि डेस्क के ऊपर रख के चलाए जाते हैं। वर्क स्टेशन, वर्क स्टेशन जो होते हैं इनको स्पेशली एक स्टेशन बना दिया जाता है जहाँ पे इनको हम यूज़ करते हैं। तो हम कह सकते हैं इनको सर्वर की तरह, यानी कि एक शक्तिशाली कंप्यूटर जो होता है, जो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर होता है, उसको हम वर्क स्टेशन के अंदर सर्वर कंप्यूटर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। पीडीए का मतलब क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है भाई पीडीए की, बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछी गई है पीडीए की फुल फॉर्म। तो पीडीए का मतलब होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस। तो पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस यानी कि पीडीए जो कंप्यूटर होते हैं ये कैसे कंप्यूटर होते हैं, जैसे आपका ये कैलकुलेटर की तरह होता है, इसके अंदर एक स्टाइलिश होता है, स्टाइलिश के साथ इसके अंदर हम छोटा बहुत छोटा मोटा जो काम होता है, जैसे हमारा कोई भी बिलिंग का काम है, कोई डेटा हमने नोट करना है, तो वो हम पीडीए कंप्यूटर के अंदर कर सकते हैं। क्लियर है। एम्बेडेड कंप्यूटर कौन से होते हैं, जो स्पेशली एक वर्क के लिए डिजाइन किए जाते हैं, एम्बेडेड कंप्यूटर होते हैं, जिनका पर्पज क्या होता है, जिनका वर्किंग का प्रोसीजर देखा देखा जाए तो सिर्फ एक ही टास्क परफॉर्म करते हैं वो, ठीक है। तो एम्बेडेड कंप्यूटर के अंदर जैसे आपने देखा होगा ट्रैफिक लाइटें हैं, ट्रैफिक लाइटों का सिर्फ एक ही फंक्शनिंग है, वो वही काम करती हैं, तो वो आपके क्या होते हैं, एम्बेडेड कंप्यूटर होते हैं। क्लियर है। तो ये आज का हमारा जो छोटा सा टॉपिक था classification of computer, हमने non stop without any extra कोई भी एक्टिविटी के साथ आपको डायरेक्ट टू द पॉइंट आपको सारी चीज़ें करवाई हैं। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो जल्दी से आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल के ऊपर आज आपकी ये पहली क्लास है, अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा ऐसे ही मिलेगा तो आगे की आगे आपकी क्लासेस जो है यहाँ पे सारी की सारी डाल दी जाएंगी, और आगे के लिए जो भी अपडेट होगी वो चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you, have a good day.